नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में हो रही पहले चरण की मतदान, स्वास्थ्य विभाग के सत्तर हजार पदों पर होगी बहाली। छपरा शराब कांड में पुलिस की बड़ी कार्रवाई, चार करोड़ डिजिटल स्वास्थ्य रिकॉर्ड को Ayushman Bharat स्वास्थ्य खाता नंबर से जोड़ा गया। भारत ने बांग्लादेश को एक सौ अट्ठासी रन से पहले टेस्ट मैच में दी मात। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में हो रही पहले चरण की मतदान। Bihar में नगर निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान आज यानी 18 दिसंबर की सुबह 7 बजे से शुरू हो गया है, जो कि शाम 5 बजे तक चलेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इसके तहत राज्य के एक सौ छप्पन नगर पालिका क्षेत्रों में वोट डाले जाएंगे, जिसमें कि अड़सठ नगर परिषद और अट्ठासी नगर पंचायत शामिल है। अगर वोट डालने वाले मतदाता की संख्या की बात की जाए तो मतदाता की संख्या बावन लाख साठ हजार पाँच सौ तीस मतदाता है। वहीं आयोग की ओर से Bihar में नगर निकाय चुनाव के पहले चरण में तीन हजार तीन सौ छियालीस वार्डों में चुनाव कराया जा रहा है। इस दौरान मतदाता मतदान कड़ी सुरक्षा के बीच कर रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग के सत्तर हजार पदों पर होगी बहाली। बीते शनिवार को Indian Association of Preventive and Social Medicine Bihar chapter की ओर से गांधी मैदान में स्थित ज्ञान भवन में एक दिवसीय सेमिनार के उद्घाटन के दौरान स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत के द्वारा घोषणा करते हुए यह जानकारी दी गई है कि Bihar सरकार स्वास्थ्य विभाग में कुल सत्तर हजार पदों पर बहाली की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने वाली है। मिली जानकारी के अनुसार इन सत्तर हजार पदों में से सबसे अधिक करीब
पैंतीस हजार एएनएम पद के शामिल हैं।
इसके अलावा डॉक्टर, टेक्नीशियन समेत कई अन्य पदों को भी शामिल किया जाएगा। हालांकि इन पदों के लिए नोटिफिकेशन कब जारी किया जाएगा इसकी जानकारी अभी तक नहीं दी गई है। हर्षोल्लास से मनाई गई Bhihari Thakur की 135वीं जयंती। भोजपुरी के शेक्सपियर कहे जाने वाले Bhihari Thakur की आज 135वीं जयंती है। वहीं आज उनके जन्मदिवस पर उनके गांव कुतुबपुर दियारा में कई कार्यक्रम का आयोजन किया गया। इस आयोजन के दौरान ही छपरा शहर के मुख्य प्रवेश द्वार पर स्थित Bhihari Thakur की प्रतिमा पर सारण के जिलाधिकारी राजेश मीना के द्वारा श्रद्धा सुमन अर्पित किया गया। इनके साथ पुलिस अधीक्षक संतोष कुमार समेत शहर के गणमान्य लोगों ने भी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित किया। हाथियों के झुंड ने कई लोगों को खदेड़ा। इन दिनों औरंगाबाद में झारखंड के जंगलों से भटक कर मैदानी इलाकों में आ गए हाथियों के दल ने कोहराम मचा दिया है। बता दें कि बीते दिन शनिवार को हाथियों के झुंड ने मदनपुर के सुदूरवर्ती पिचोलिया में गन्ने के खेत को अपने पैरों तले मसल दिया और उसके बाद उपद्रव मचाकर लोगों पर हमला किया। उपद्रव के दौरान तीन लोग घायल भी हो गए। हालांकि जिसके बाद वन विभाग की टीम के द्वारा प्रयास करने के बाद हाथियों के झुंड को झारखंड की ओर का निधि पहाड़ के इलाके में पहुंचा दिया गया है। छपरा शराब कांड में पुलिस की बड़ी कार्रवाई। Bihar के छपरा, सिवान और बेगूसराय में लगातार जहरीली शराब से होने वाली मौत की बढ़ती संख्या को देखते हुए Bihar पुलिस ने एसआईटी टीम गठित कर इस मामले पर कार्रवाई करते हुए शराब माफिया अनिल सिंह को गिरफ्तार कर लिया है। इसके साथ ही पुलिस ने ऑपरेशन क्लीन के तहत दो सौ इकहत्तर शराब कारोबारियों को गिरफ्तार किया है, जिसमें अब तक छह हजार तीन सौ लीटर शराब और 21 वाहन बरामद किए गए हैं। हालांकि पुलिस के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस मामले को लेकर अब तक कार्रवाई पूरी नहीं की गई है। इस और मामले का खुलासा करना अभी और भी बाकी है। जब तक इस मामले का खुलासा नहीं हो जाता तब तक कार्रवाई चालू रहेगी। JEE Main परीक्षा 2023 में हुआ बदलाव। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा JEE Main परीक्षा 2023 में बदलाव किया गया है। कम से कम पचहत्तर फीसदी मार्क लाने अब आवश्यक हो गए हैं। अगर बात उन छात्रों की करें जो एससी और एसटी वर्ग में आते हैं, उनके लिए यह न्यूनतम मार्क्स पैंसठ फीसदी रखा गया है। सेंट्रल सीट एलोकेशन बोर्ड के जरिए एनआईटी, आईआईटी और सीएफटीआई संस्थानों के बी बीटेक, बीआर्क जैसे कोर्स में दाखिल ऑल इंडिया बेस्ट पर ही लिए जाएंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कोरोना के दौरान इन नियमों को हटा दिया गया था, हालांकि इसे फिर से लागू कर दिया गया है। इसके साथ ही बदलाव के तहत अब नेशनल टेस्ट एजेंसी के द्वारा रजिस्ट्रेशन की फीस को भी बढ़ा दिया गया है। Bihar में जहरीली शराब से मौत के आंकड़ों में हुई बढ़ोतरी। Bihar में लगातार जहरीली शराब से मरने वाले लोगों की संख्या में बढ़ोतरी होते जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब इन लोगों का आंकड़ा करीब 80 के पास पहुंच चुका है। वहीं जिस जिले में सबसे ज्यादा लोगों की मौत हुई है उसमें सारण जिला शामिल है, जहां करीब पचहत्तर लोगों की जान गई है। हालांकि प्रशासन की ओर से दी गई आंकड़ों के अनुसार अब तक केवल अड़तीस लोगों की मौत को ही बताया गया है। इस मामले को लेकर पुलिस प्रशासन के द्वारा कार्रवाई किए जाने पर कुल दो सौ तिरानवे लोगों की गिरफ्तारी भी की जा चुकी है। गया में High alert. गया में High alert जारी कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह High alert बौद्ध धर्म गुरु दलाई लामा के बोध गया आगमन व कालचक्र मैदान में प्रस्तावित टचिंग कार्यक्रम के मद्देनजर सुरक्षा को देखते हुए किया गया है। मिली जानकारी के अनुसार दलाई लामा अगले चार से पांच दिनों में बोध गया पहुंच सकते हैं, जहां वह तिब्बत मोनास्ट्री में रहेंगे। बीते दिन शनिवार को बोध गया डीएसपी अजय प्रसाद व दलाई लामा के सुरक्षा अधिकारियों के बीच कार्यक्रम स्थल पर सुरक्षा इंतजाम को लेकर चर्चा भी किया गया। वहीं सुरक्षा को देखते हुए अधिकारियों के द्वारा सीसीटीवी कैमरे के माध्यम से बौद्ध मठ में आवाजाही करने वाले लोगों पर नजर रखी जा रही है और साथ ही लामाओं के सुरक्षा पास भी बनाए जा रहे हैं। चार करोड़ डिजिटल स्वास्थ्य रिकॉर्ड को आयुष्मान भारत स्वास्थ्य खाता नंबर से जोड़ा गया। लोकसभा में जसकौर मीणा, फारूक अब्दुल्ला और हिना गावित के पूरक प्रश्नों के उत्तर में स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मांडविया ने जानकारी देते हुए बताया कि भारत में चार करोड़ डिजिटल स्वास्थ्य रिकॉर्ड को आयुष्मान भारत स्वास्थ्य खाता नंबर से जोड़ा गया है। उन्होंने बताया कि इस योजना के तहत ग्यारह हजार सात सौ निजी अस्पतालों सहित छह हजार दो सौ सड़सठ पैनल बाद स्वास्थ्य परीक्षण प्रदाताओं का नेटवर्क है और अब तक इस योजना से कुल चार दशमलव पांच करोड़ रोगियों ने अपना मुफ्त इलाज करवाया है। वहीं कुल उनतीस करोड़ नागरिकों ने अपना विशिष्ट आयुष्मान भारत स्वास्थ्य खाता कार्ड बनवाया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना का लक्ष्य दस करोड़ परिवार या पचास करोड़ लोगों को स्वास्थ्य सुरक्षा के दायरे में लाना है तथा इस योजना की प्रत्येक महीने समीक्षा भी की जाती है। बीजेपी का नीतीश सरकार पर गंभीर आरोप। एक तरफ जहां Bihar के जिलों में शराब से मरने वाले लोगों की संख्या में बढ़ोतरी होती जा रही है, तो वहीं दूसरी ओर बीजेपी के प्रवक्ता शाहनवाज हुसैन ने नीतीश सरकार पर गंभीर आरोप लगाया है। शाहनवाज हुसैन ने कहा है कि Bihar में जहरीली शराब से मौतों का सिलसिला जारी है और नीतीश सरकार का प्रशासन इन मौतों के आंकड़ों को छुपाने में लगा हुआ है। इसके साथ ही पूर्व डिप्टी सीएम सुशील मोदी ने भी आरोप लगाया कि मृतकों की लाश को जबरन जलाया जा रहा है। इसके साथ ही शाहनवाज हुसैन ने कहा कि Bihar का प्रशासन शराब माफियाओं के साथ मिला हुआ है और यही वजह है कि बड़ी संख्या में शराब माफिया Bihar राज्य में एक्टिव है। वहां के अस्पतालों में भी इलाज की सुविधा अच्छी नहीं है, जिस वजह से लोगों की जान नहीं बचाई गई। नेता प्रतिपक्ष को गिराने में खुद गिर गए महागठबंधन के नेता। बीते शुक्रवार को महागठबंधन के नेता डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव समेत कई विधायकों के द्वारा नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा के रिश्तेदारों के घर शराब की खेप मिलने की बातें कही गई थी, लेकिन अब महागठबंधन की यह चाल उन पर ही भारी पड़ गई है और वह खुद ही इस रणनीति में उल्टा फंस गए हैं। बता दें कि नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा ने यह खुलासा किया है कि शराब की बरामदी मेरे रिश्तेदारों के घर से नहीं बल्कि जदयू समर्थक के यहाँ से की गई है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव, विधायक भाई वीरेंद्र एवं शकील अहमद खान को मेरे खिलाफ असत्य बात को उठाने के लिए उन्हें मेरे से सोमवार को Bihar विधानसभा के सत्र शुरू होने पर सदन में माफी मांगना होगा और अगर वह माफी नहीं मांगते हैं तो मैं उनके खिलाफ मानहानि का मुकदमा दर्ज करूंगा। नीतीश पर भड़के योगी के मंत्री। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के मंत्री नितिन अग्रवाल और दयाशंकर सिंह ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर शराब से मौतों के बाद यूपी को दोषी बताने के लिए उन पर हमला बोला है। बता दें कि नितिन अग्रवाल के द्वारा कहा गया है कि जब राज्य के मुखिया की तरफ से जो पिएगा वह मरेगा जैसा बयान सामने आता है तो ये बेहद निंदनीय और निराशाजनक बयान है। नीतीश कुमार की राज्य में जिन भी लोगों की मौत शराब पीने से हुई है उनकी जिम्मेदारी वे खुद न लेकर दूसरे राज्यों को दोषी ठहरा रहे हैं। अगर उन्हें अपने प्रदेश की जनता की थोड़ी सी भी ख्याल होती तो इस तरह के बयान नहीं देते। हमारे राज्य में जहरीली शराब बनाने वालों पर सख्त कार्रवाई की जाती है। नीतीश कुमार को केवल अपनी कुर्सी से प्यार है, उन्हें अपने राज्य के लोगों की सुरक्षा से कोई लेना देना नहीं। नीतीश जी को हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से कुछ सीखना चाहिए। दयाशंकर सिंह ने भी जहरीली शराब से मौतों के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को ही जिम्मेदार ठहराया और कहा कि सत्ता की लालच में नीतीश कुमार ने Bihar को जंगल राज की ओर धकेल दिया है। आज हुई Bihar प्रदेश कांग्रेस कमेटी की बैठक। आज यानी कि 18 दिसंबर को दोपहर दो बजे Bihar की राजधानी पटना में स्थित प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय सदाकत आश्रम में Bihar प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह की अध्यक्षता में हाथ से हाथ जोड़ो कार्यक्रम में बाबत अहम बैठक का आयोजन किया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह कार्यक्रम भारत जोड़ो यात्रा की सफलता को लेकर अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के द्वारा निर्देश दिए जाने के बाद आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में कांग्रेस के कार्यकर्तागण राज्य से बूथ स्तर तक पद यात्रा करेंगे। भारत ने बांग्लादेश को एक रन से पहले टेस्ट मैच में दी मात। भारत और बांग्लादेश के बीच खेले जा रहे पहले टेस्ट मैच में भारत ने बांग्लादेश को एक सौ अट्ठासी रनों से मात दी। बता दें कि 513 रन का लक्ष्य का पीछा करते हुए बांग्लादेश पांचवें दिन 324 रन पर ऑल आउट हो गया। इसके साथ ही भारत ने सीरीज में एक शून्य की बढ़त हासिल कर ली है और अब वह वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की दिशा में एक और कदम बढ़ा दिया है। जानकारी के लिए बता दें कि अक्षर पटेल ने इस मैच में पांच विकेट जबकि कुलदीप यादव ने आठ विकेट लिए। तेज गेंदबाज सिराज ने भी चार विकेट झटके। इस टेस्ट मैच में बांग्लादेश का भी कोई बल्लेबाज ज्यादा देर तक भारतीय गेंदबाजों के आगे टिक नहीं सका और भारत ने यह जीत अपने नाम कर ली। जानिए आज Bihar में क्या है petrol diesel के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को petrol diesel के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज petrol एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में petrol एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में petrol की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में petrol की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में petrol की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में petrol का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां petrol एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, मृत्युंजय कुमार, कुमुद, अमर आजाद, अनवर करीम खान, कुलदीप कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, लाल बाबू, कविता कुमारी, जुबैर आलम, रविशंकर, मोहम्मद नौशद राजा, राजेश यादव, भान प्रकाश मौर्य। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार तेजस्वी यादव के द्वारा स्वास्थ्य विभाग का पदभार संभालने के बाद अस्पतालों की सुविधा में क्या बदलाव आया है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।